नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे YouTube channel Deepak lecturer में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्व सौ मार्क्स हिंदी के सिलेबस को देखने वाले हैं। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन घंटी को दबा लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और यह वीडियो उन सारे बच्चों के लिए है जो 2022 में इंटर का एग्जाम बिहार बोर्ड से देने वाले हैं। अगर आपको भी इंटर का एग्जाम 2022 में बिहार बोर्ड से देना है तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि आपका बिहार बोर्ड जो हिंदी का सिलेबस है 2020 में बदल चुका है। आपका हिंदी पहले 50 मार्क्स का होता था, लेकिन आपका 2020 से जो आपका हिंदी का सिलेबस है वह 100 मार्क्स हो गया है। तो आप लोग हिंदी को अच्छे तरह से तैयार करिएगा ताकि आपका बोर्ड एग्जाम में काफ़ी अच्छा परसेंटेज आ सके। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं और इस वीडियो का लिंक उन सभी भाई बहनों के पास अवश्य पहुंचा दीजिए तो 2022 में इंटर का एग्जाम देना है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि जो आपका 100 मार्क्स हिंदी है उसको पढ़ना काफ़ी ज़रूरी है। तो आप लोग सिलेबस को अच्छी तरह से देख लीजिएगा, आपको किस प्रकार से पढ़ना है, कौन सा बुक खरीदना है और किस प्रकार से बुक को पढ़ना है और कहाँ से पढ़ना है। चलिए आगे देख लेते हैं। आप सभी लोग जानते हैं कि आपके बोर्ड एग्जाम में 50% ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और 50% सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है। जो आपका 50% ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो आपके ओ मार्क शीट पर बनाना होता है। आप सभी लोग इतना जानते ही जानते होंगे। तो हम लोग सिलेबस की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्टिव सिलेबस को देखते हैं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो मैं आपके लिए बहुत जल्द लाने की कोशिश करूंगा। तो चलिए हम लोग ऑब्जेक्टिव के सिलेबस के सबसे पहले देखने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे आपका ऑब्जेक्टिव का सिलेबस है वस्तुनिष्ठ प्रश्न। जो आपका वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, जो आपका ऑब्जेक्टिव प्रश्न है, वह आपके बोर्ड एग्जाम में 60 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से आपको किसी भी 50 क्वेश्चन का आंसर देना है, जिसके लिए आपको 50 अंक मिलेंगे। तो आप सभी लोग जानते हैं इस पर इस बार यानी जो इस बार है 2021 में कोरोना वायरस के चलते आपके बोर्ड एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और सब्जेक्टिव क्वेश्चन की संख्या दोगुना कर चुका है। लेकिन जो आपका बोर्ड एग्जाम होना है 2022 में, उसमें केवल और केवल 60 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से आपको 50 क्वेश्चन का आंसर देना है और आपको 50 अंक मिलेगा। तो हम लोग देख लेते हैं कि जो आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है उसमें कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो यहाँ पे लिखा हुआ है व्याकरण, यानी जो आपका हिंदी व्याकरण है उससे आपके बोर्ड एग्जाम में 30 क्वेश्चन आएंगे। तो आपको 30 मार्क्स व्याकरण से बनाना है, यानी आपको 30 क्वेश्चन व्याकरण से मिलेगा।
इसके बाद आपको पुस्तक यानी जो आपका बुक है ट्वेल्थ का, उससे आपको 20 क्वेश्चन पूछा जाएगा। 20 से 25 क्वेश्चन आपका बुक से रहेगा और 30 से 35 क्वेश्चन आपका व्याकरण से रहेगा। तो आप लोग समझ सकते हैं। तो आप लोग व्याकरण के ऊपर काफ़ी फोकस करिएगा, व्याकरण से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो आपको पुस्तक से 20 से 25 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसके लिए आपको 20 मार्क्स मिलेगा। तो आप लोग समझ गए होंगे कि आपका ऑब्जेक्टिव में 60 क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें से आपको 50 क्वेश्चन का आंसर देना है और आप लोग 10 क्वेश्चन को छोड़ दीजिएगा। चलिए हम लोग अब बढ़ते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन की तरफ कि आपका बोर्ड एग्जाम में किस प्रकार से सब्जेक्टिव क्वेश्चन को पूछा जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अगर कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सब्जेक्टिव क्वेश्चन के तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहले आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन में एक निबंध मिलेगा, यानी आपको सबसे पहले सब्जेक्टिव क्वेश्चन में एक एसे मिलेगा और आपका एसे जो रहेगा वह एट मार्क्स का रहेगा, यानी आठ नंबर का आपका एसे पूछा जाएगा। आपको एसे में होली, दिवाली, दशहरा, छठ पूजा, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, इन सभी में से किसी चार निबंध दिया रहेगा, जिसमें से किसी एक निबंध पर आपको लिखना रहेगा, जिसके लिए आपको आठ नंबर मिलेंगे। तो आप लोग समझ गए होंगे। इसके बाद आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन में व्याख्या करने के लिए रहेगा। क्या रहेगा? व्याख्या करने के लिए। और जो यह व्याख्या करने के लिए है, यह आपका जो बुक है उसके गद्य भाग और पद भाग दोनों से रहेगा। और यह आपको जो व्याख्या करने के लिए है वह चार गो दिया रहेगा, यानी आपका व्याख्या करने के लिए चार रहेगा, जिसमें से आपको किसी दो का बनाना है। कितना रहेगा? चार रहेगा, जिसमें से आपको किसी दो का बनाना है और प्रत्येक व्याख्या के लिए आपको चार नंबर मिलेंगे। इस प्रकार आपका व्याख्या करने के लिए एट मार्क्स का आता है। तो आपको व्याख्या करने के लिए मैं सिखा दूंगा। इस यूट्यूब चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। इसके बाद आपको रहेगा पत्र लेखन। क्या रहेगा? पत्र लेखन, जिसमें से आपको अपने माता पिता, अपने भाई बहन, अपने दोस्त या आपके प्रिंसिपल पर, यानी आपके जो कॉलेज है, जो स्कूल है, उसके हेडमास्टर पर जो आप लोग पत्र लिखते हैं, उसी प्रकार का पत्र लिखने के लिए रहेगा, जिसमें से आपको दो रहेगा, एक निबंध रहेगा यानी एक पत्र रहेगा हेडमास्टर के पास और एक रहेगा आपके दोस्त पर, भाई पर, पिताजी पर। इन दोनों में से किसी एक पर आपको पत्र लेखन करना है, जिसके लिए आपको फाइव मार्क्स मिलेगा। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसी प्रकार आपका सबसे पहले निबंध रहेगा, उसके बाद व्याख्या करने के लिए और उसके बाद पत्र लेखन। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं कि आगे आपके सब्जेक्टिव में क्या-क्या पूछा जाएगा। तो आगे देखिए आपका सब्जेक्टिव में क्या पूछा जाएगा। सबसे पहले उसके बाद आपको जब आप लोग लेखन कर लीजिएगा, उसके बाद आपके पास आएगा लघु उत्तरीय प्रश्न। जो आपका लघु उत्तरीय प्रश्न है यह दस रहेगा, जिसमें से आपको किसी भी लघु उत्तरीय प्रश्न में से पाँच का उत्तर देना है और प्रत्येक लघु उत्तरीय के लिए दो अंक रहेंगे। इस प्रकार आपका दस नंबर का लघु उत्तरीय प्रश्न आता है। और यह आपका बुक जो होगा, दिगंत भाग दो उसी से रहेगा। तो आप लोग लघु उत्तरीय प्रश्न को तैयार जरूर कर लीजिएगा। इसके बाद आपके पास रहेगा किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर दें। आपको यहाँ पे जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है उसमें छः क्वेश्चन दिया रहेगा, यानी सिक्स क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से किसी तीन क्वेश्चन का आंसर दिया यानी देना रहेगा। आपके पास कितना क्वेश्चन रहेगा? आपके पास छः क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से किसी तीन क्वेश्चन का आंसर देना है और प्रत्येक के लिए पाँच अंक रहेगा। इस प्रकार आपका पंद्रह नंबर का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा जाता है और इसमें आपको समरी लिखना रहेगा या आपको सारांश लिखना रहेगा, भावार्थ रहेगा, जो आपका मैं चैप्टर पढ़ाऊंगा। तो आप लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को अवश्य तैयार कर लीजिएगा। और लास्ट में आपको रहेगा सब्जेक्टिव क्वेश्चन में संक्षेपण। क्या रहेगा? संक्षेपण। संक्षेपण आपके पास दो रहेगा, उसमें से आपको किसी एक पर संक्षेप करना है और यह चार नंबर का रहेगा। तो इस प्रकार आपका बोर्ड एग्जाम हंड्रेड मार्क हिंदी में रहता है सब्जेक्टिव क्वेश्चन। तो आप लोग समझ गए होंगे। और आपको कौन सा बुक लेना है मैं आगे बताता हूं, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो आप लोग सभी को अच्छी तरह से तैयार कर लीजिएगा और मैं इस चैनल पर आपको हंड्रेड मार्क हिंदी पूरा सिलेबस कराने वाला हूं, तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए हम लोग देख लेते हैं कि आपको जो हिंदी व्याकरण है उसमें क्या-क्या पढ़ना है। तो देख लेते हैं हिंदी व्याकरण में क्या-क्या पढ़ना है। सबसे पहले आपको हिंदी व्याकरण में पढ़ना है विलोम शब्द। क्या पढ़ना है? विलोम शब्द, जिसको हम लोग इंग्लिश में एंटोनियम भी कहते हैं। सबसे पहले क्या पढ़ना है? विलोम शब्द। उसके बाद आपको पढ़ना है पर्यायवाची शब्द। यह सभी से तीन से चार क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में आता है। उसके बाद आपको पढ़ना है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। क्या पढ़ना है? अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। यहाँ से आपके बोर्ड एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चन मिल जाता है। उसके बाद आपको पढ़ने लिएगा मुहावरा और कहावतें। क्या रहेगा? मुहावरा। मुहावरा से आपके बोर्ड एग्जाम में चार से पाँच नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप लोग समझ गए होंगे व्याकरण में क्या पढ़ना है। विलोम शब्द, पर्यायवाची शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, मुहावरे और कहावतें। और इसके बाद आपको पढ़ना है उपसर्ग। क्या पढ़ना है? उपसर्ग और प्रत्यय। क्या पढ़ना है? उपसर्ग और प्रत्यय। यहाँ से भी आपके बोर्ड एग्जाम में तीन से चार नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ लेता है। उसके बाद आपको पढ़ना है संधि तथा समास। संधि तथा समास, यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन पूछा जाता है। यहाँ से आपके एग्जाम में लगभग 10 से 12 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आपको संधि और समास अच्छी तरह से कवर करना है और मैं आपको संधि और समास काफ़ी डिटेल में पढ़ाने की कोशिश करूंगा। तो आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। उसके बाद आपको पढ़ना है विशेषण। क्या पढ़ना है? विशेषण। तो आप लोग विशेषण को भी पढ़ लीजिएगा। उसके बाद आपको सर्वनाम पढ़ना है। इन सभी से एक से दो क्वेश्चन पूछा जाता है। उसके बाद संज्ञा पढ़ना है। संज्ञा से आपके बोर्ड एग्जाम में एक क्वेश्चन रहेगा। और उसके बाद है लिंग निर्णय। लिंग निर्णय से आपके पास एक से दो क्वेश्चन रहेगा। इसमें आपको स्त्रीलिंग पुल्लिंग पहचानने के लिए रहेगा। नदी क्या है, पहाड़ क्या है, स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, इस प्रकार का क्वेश्चन आपके लिंग निर्णय से पूछा जाता है। तो यही था आपका व्याकरण का सिलेबस। हम लोग देख लेते हैं कि आपको हंड्रेड मार्क हिंदी किस प्रकार का बुक लेना है, कौन सा बुक खरीदना है, किस प्रकार से पढ़ना है। देख लेते हैं कौन सा बुक खरीदना है। तो आपको इसी बुक खरीदना है जो यहाँ पे आपको दिखाया गया है। जो आपका यहाँ पे बुक है दिगंत भाग दो, इस पुस्तक का क्या नाम है, दिगंत भाग दो। यही पुस्तक आपको खरीदना है और इसी पुस्तक से आपका हंड्रेड मार्क्स हिंदी कवर हो जाएगा। और इसके बाद आपको एक और पुस्तक खरीदना है, हिंदी साहित्य की कथा, जो आपका टेंथ में वर्णिका होता था उसी प्रकार का यह पतला पुस्तक है हिंदी साहित्य की कथा, जो आपको खरीदना है। अगर आप इस पुस्तक को नहीं खरीद सकते हैं तो आप लोग हमारे टेलीग्राम पर जरूर जुड़ जाएं, वहां पे इस पुस्तक का पीडीएफ आपको मिल जाएगा, तो आप लोग टेंशन मत लीजिएगा। और यही था आपका बुक खरीदना है और इसी प्रकार आपको हिंदी का सिलेबस पूरा कवर हो जाता है। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा और इस वीडियो को उन सभी दोस्तों के पास शेयर जरूर कर दीजिए जो 2022 में बिहार बोर्ड की तरफ से इंटरमीडिएट का एग्जाम देने वाले हैं। और इसके बाद हम लोग जल्द ही आपके ट्वेल्थ का सिलेबस को शुरू करने वाले हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और आप सभी अपने दोस्तों को बता दीजिए कि आपका इंटरमीडिएट का सिलेबस नया शुरू होने वाला है। तो आज की वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर कोई डाउट होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।